हालो नमस्कार आप सभी का स्वागत है हामारे यूट्यूज चैनल में तो दोस्तो आप कैसे हो आई होब कि आप तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे तो दोस्तो आज हम आप लोगों के सामने एक अच्छी आपको नोटरिकेशन देने वाले हैं यानि कि अच्छी खबर आपको देने वाले हैं और एक लोगडाउन में एक अच्छी खबर है आप लोगों के लिए अगर आप इस चीज की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तो आप इस के ही रहने वाले हूँ क्योंकि एक वेकिंसी काफी दिनों बाद निकली है आपको बता दें कि ये उत्तर परदेश पावर कार्बूरेटर लिमिटेड जिसका इंतिजार काफी दिनों से कईफी सारे स्टुएंटों को रहा करता है तो इसका ओफेसली नोटरिपी किसन जारी ही इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं तो दुस्तो भले आपको इसके बार में पहले अपडेट मिल चुकी हो या फिर मैं बहुत लेट वीडियो बना रहा हूँ पर मैं आपको दूंगा पूरी जानकारी इस वीडियो गे जरी है तो दुस्तो आज हम बात कर रहे हैं इसके नोट प्राप्त करनी हैं तो हम आपको जरूर देंगे जो भी हो आपके सामने रखेंगे इससे पहले आप हमारे चैनल को अभी सस्क्राइब कीजिएगा और आने वाले लेटेस नोटरिपिकेशन के साथ बेल आइकन को ओन कर लीजिएगा ताकि आप हमेशे हमारे एक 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 वीडि ताइकि आप लोग भी इसमें आविदन कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका ओफिसली नोटरिकेशन अगर आप खुद स्वेम इसके बारे में जानकारी लेना चाहते हैं इसमें डाइरिक्टर और फाइनेंशन और टेक्निकल मेकेनिकल ये कुछ पोस्टें यहाँ पर दिवी हैं टोटल कोड हैं बारा पोस्टों का कोड यहाँ पर दिया हुआ है और यहां पे अलग-अलग district से हैं जहां पे कान पर हुआ जो ब्रांच है उन ब्रांचों के निसार आपको नोकरी की location भी दीवी है अब बात करें आप इसके बारे में और update कैसे प्राप्त करेंगे यानि कि lockdown में ये सुवीदा अच्छी दिये company ने आपके इसके contact number पर जाके बता कर सकते हैं या फिर आप इसमें mail करके भी बता कर सकते हैं यानि कि दोनों चीज़े आपके सामने हैं अगर form फिल करना है तो वो आपको कैसे करना होगा यहां पे सीधे लबजों में लिखा हुआ है कि application form, available website, application submit online mode से आप इसे application को submit कर सकते हैं और यह कर सकते हैं 9 जून से पहले-पहले आप इसमें जमा भी करवा सकते हैं यानि कि आपके सामने सारी condition रखी भी है अब यहां पे हम बात करें जो department के अनुसार vacancy निकली है उसकी qualification की जहां पे post code की बात करें बिटेक वाल स्टुटेट, electrical, mechanical, telecom, computer operator, finance, विगाग और साथ ही यहां पे देख सकते हैं salary gap जो प्रेड है आपका level है उसकी अनुसार salary दी हुई है तो यहां पे graduate से लेके diploma, बिटेक, BE, B.S.C. स्टुडेंटों की डिमांड की गी है यहां पे अपनी post और सारी update आपको यहां पे प्राप्त हो सकती है पर एक पर आपको यहां ध्यान रखना होगा जिस post के अनुसार आप आविदन कर रहे हैं उसी post के login या उसी post के अनुसार आप login कर पाएंगे तो दूस्तों यह है इसका विवरन आगे हम बात करें इसके अंदर प्रोसेसर की बात की जाए कैसे सेलेक्सिन होगा आपका तो दूस्तों आप इसमें आविदन कर सकते हैं करने के लिए आपको इसके ओफिसली विवसाइड पर जाना होगा जर्नल एप्लिकेशन फोर्म अप्लाई ओफिसली विवसाइड तो आपको यहाँ पर सबसे पहले तो यह ध्यान रखना होगा एप्लिकेशन जो आपका प्रोसेसर होगा एप्लिकेशन के बारे में सब्जेक्ट वाई आपके जो इंटर्वी होगा इंटर्वी के अनुसार आपको सेलेक्टेश किया जाएगा और उसके अनुसार आपको नोगरी दी जाएगी पहली बात तो यह ध्यान रखेगा और साथ ही आपके पास experience है उसका बड़ा benefit होने वाला है आप लोगों को तो दोस्तो इसमें आप लोगों के लिए अच्छी ख़वरी यह योगी यह interview से paid है और interview देखे ही आप इसमें नोकरी प्राप्त कर सकते हैं पर आपकी जो experience है आपके documents है उसके अनुसार आप इसमें नोकरी करेंगे तो दोस्तो यह है एक BTEC PE, BAC, BICOM और graduate वाले studentों की भरती आपको बता देगे ITA वाले studentों की भरती नहीं है ताकि आप इसमें आविदन कर पाएंगे तो यह है update आपको अच्छा लगे तो प्लीज हमारे वीडियो को कर दीजेगा लाइक और share कर दीजेगा थेंकि दोस्तो अच्छा लगे तो प्लीज एक पार दिल से लाइक जिरू कीजेगा थेंकि दोस्तो जैह हिन दोस्तो